आपको पता ही होगा सैमसंग के अलावा जितने भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स हैं उसमें आपको google dialer देखने को मिलता है। और google dialer में जब भी आप Call recording करते हो तो सामने वाले को पता लग जाता है कि आप जो है कॉल रिकॉर्ड कर रहे हो, कुछ ऐसे।
एक दबाएं। पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो
This call is now being recorded.
तो इस नोटिफिकेशन को हटाने के लिए अगर आपके पास वीवो और आईकू का स्मार्टफोन है तो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ जिससे कि आप इसको हटा सकते हो। तो क्या है वो ट्रिक, आओ बताता हूँ। आपको जाना है अपने जो है डायलर में, और google dialer में जाने के बाद यहाँ पे आपको ये वाला कोड डालना है और लास्ट में जैसे ही आप स्टार और डालोगे, डालने के बाद आपको जो है ऐसा दिखेगा। यहाँ पे दिखेगा enable alternate phone and contact. इसको जैसे ही आप एनेबल करते हो अब जो है आपको ये दिखाएगा the alternate phone app has been enabled, replace Google phone with it on your home screen. Okay कर देंगे। जैसे ही आप ओके करोगे यहाँ पे दिखाएगा फ़ोन को सेट करने के लिए सेट नाउ करो और यहाँ पे जाके फ़ोन डायलर को सेट कर दो। जैसे ही आप सेट कर दोगे अब आपको बैक जाना है और आपका जो google dialer होगा उसको ये फ़ोन ऐप से कन्वर्ट कर देगा।
में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है। प्रीपेड।
तो आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो, और अगर लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और जिनके पास आईकू और वीवो का फ़ोन है उनके साथ इस वीडियो को शेयर करो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।